नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल constance Mind में। मैं हूं दीपक। लखनऊ यूनिवर्सिटी से पीएचडी का एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। इसके लिए कुल 900 प्लस सीटें हैं तिरालीस विषयों में। अभी तक वीडियो इसलिए नहीं बनी थी क्योंकि जो notification download करने का लिंक है वो वेबसाइट पर मिल नहीं पा रहा था, लेकिन अभी क्या है कि वेबसाइट पर notification download करने का लिंक आ चुका है, जिससे हम एश्योर हो चुके हैं कि ये notification अब लखनऊ विश्वविद्यालय की पोर्टल पर स्टार्ट है। तो टेलीग्राम पर notification का लिंक भी शेयर कर दिया गया है और डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो के लिंक आपको मिल जाएगा। मैं आपको प्रोसीजर बता दूंगा कहाँ से आपको कैसे download करना है, क्या एप्लीकेशन कैसे करना है। तो अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, A to Z Information. तो आप एक बार धैर्य रख के सब एंड तक देख लीजिए, पता चल जाएगा। तो बढ़ते हैं आगे, इस वीडियो में आपको सारी डिटेल्स देते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सारी अपडेट्स आने वाली आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। अन्य notification की जानकारी आपको पहले प्रोवाइड की जाती है, तो इसीलिए बेल बटन को ऑल पर क्लिक करके रखें, जिससे कि आपको हर वीडियो की notification मिलती रहे। ठीक है, लखनऊ विश्वविद्यालय अपने uttar pradesh की नंबर वन यूनिवर्सिटी है, नंबर वन स्टेट यूनिवर्सिटी आप कह सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अपनी सर्विसेज के बारे में थोड़ा दो मिनट आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो Research proposal आपको अगर बनवाना है तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ये जो nine two six zero nine eight double four eight nine है, यहाँ पर आप व्हाट्सएप करेंगे, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। टॉपिक भी आपका सजेस्ट किया जाता है आपके लिए और प्रपोजल भी बनाया जाता है। तो इस ये सर्विस आप अगर लेना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। PhD Entrance एग्जाम के PYQ प्रोवाइड किए जाते हैं। लखनऊ यूनिवर्सिटी का PYQ कहीं नहीं मिलता है तो ये नहीं मिल पाएगा, लेकिन आपको अन्य यूनिवर्सिटी के PYQ अगर लेने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से पेपर ले सकते हैं। ठीक है, सभी सब्जेक्ट का Research methodology के साथ पेपर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको notification कैसे download कर पाएंगे ये सब बता देते हैं। आपको वेबसाइट पर आना है। आने के बाद यहाँ पर वेबसाइट पर ही एडमिशन का सेक्शन आपको दिखेगा। एडमिशन सेक्शन पर आप पीएचडी प्रोग्राम सेलेक्ट करके एडमिशन सेशन चौबीस पच्चीस सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर आप यहाँ पर आ जाओगे। ओके, यहाँ पर आने के बाद आपको पीएचडी नोटिस का ये बटन दिखेगा, इस पर आपको सीधा क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पीएचडी नोटिस के बटन पर क्लिक करोगे, आपके सामने ये ऑर्डिनेंस 2023 खुलेगा एंड ये है आपका information regarding admission in Lucknow University PhD admission session चौबीस पच्चीस। तो ये आपको download करने वाला है। यहाँ पर सीटें दिख जाएंगी और डेट वगैरह भी दिख जाएगा। ऑर्डिनेंस में सारी चीज़ें लगभग एलिजिबिलिटी वगैरह सब बताया गया है। 2023 का ऑर्डिनेंस वही फॉलो होगा। तो आपको हम नोटिस दिखाते हैं, फिर ऑर्डिनेंस से चीज़ें बताएंगे। तो दोस्तों ये है नोटिस, ये आप देख सकते हो। वैसे ये कल ही आ गई है, बस पोर्टल पर अवेलेबल नहीं थी तो इसीलिए वीडियो नहीं बन सकता था। तो अभी ये पोर्टल पर अवेलेबल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लखनऊ विश्वविद्यालय की पीएचडी प्रवेश सत्र चौबीस पच्चीस में L U R N Lucknow university registration number एवं ऑनलाइन प्रवेश फॉर्म रेगुलर या पार्ट टाइम दोनों मोड में वेबसाइट पर पीएचडी पेज पर उपलब्ध है। अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी रखते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पीएचडी का ऑनलाइन आवेदन जो है उसकी अंतिम तिथि पाँच नवंबर दो हज़ार चौबीस है। पाँच नवंबर तक आप आवेदन कर पाएंगे। सीटें कितनी हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर सीटें काफ़ी मात्रा में हैं। कुल यहाँ पर जो सीटों की संख्या है वो नौ सौ प्लस है। और विभागवार अगर सीटें देखेंगे तो, तो ancient Indian history and archaeology की यहाँ पर कुल तेईस सीट हैं। और इसमें जो यहाँ पर विश्वविद्यालय की पूर्णकालिक सीटों की संख्या है वो सत्रह है, संबद्ध कॉलेजों में छः और पाँच यहाँ पर पार्ट टाइम की सीटें हैं। तो पार्ट टाइम की सीटें इधर दी गई हैं, बाकी फुल टाइम के लिए टोटल सीटें यहाँ पे। तो ये हम देख लेते हैं जो सीटें हैं। अप्लाइड इकोनॉमिक्स की दस सीट हैं टोटल और पार्ट टाइम में सीटें नहीं हैं। पार्ट टाइम की सीटें टोटल सीटों से थोड़ा अलग हैं। अरब कल्चर की अगर हम देखें तो यहाँ पर कुल थर्टीन सीटें हैं, पार्ट टाइम में एक सीट है। अरबिक की टोटल दो सीट, पार्ट टाइम में एक सीट। बायोकेमिस्ट्री में यहाँ पर कुल तीन सीट हैं और बॉटनी में कुल सैंतालीस सीट हैं, पार्ट टाइम में चार सीट। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में कुल छः सीट हैं, केमिस्ट्री में चौरासी, पार्ट टाइम में सिक्स, कॉमर्स में एक फोर्टी वन सीट और डिफेंस स्टडीज़ में छः, उसके बाद इकोनॉमिक्स में थर्टी सिक्स, इन्वायरमेंट साइंस में तीन सीट, उसके बाद एजुकेशन में चौवालीस सीट, English में एट्टी थ्री, उसके बाद फ्रेंच में चार सीट, फाइन आर्ट्स में तीन, जियोग्राफी में नौ नौ सीट हैं। पार्ट टाइम में भी थोड़ा कम सीटें हैं लेकिन पार्ट टाइम में सीटें हैं। जियोग्राफी के बाद जियोलॉजी, इसमें ग्यारह सीट है, वुमेन्स स्टडीज़ में तीन, टूरिज्म मैनेजमेंट में फोर, पब्लिक हेल्थ में वन, हिंदी में अठावन सीट है और सबसे ज़्यादा सीटें कॉलेजों में हैं। इसके जो कैंपस है वहाँ दस ही सीट है। होम साइंस में केवल एक सीट है, कॉलेज में है। और जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन से दो सीट कैंपस में ही है। लॉ में कुल सिक्सटी नाइन सीट हैं, जिसमें कि फोर्टी कॉलेज में, फोर्टी कैंपस में, ट्वेंटी नाइन कॉलेज में। लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में कुल फोर सीट, मैथमेटिक्स में कुल eight and medieval and modern history में ट्वेंटी फाइव, पर्सियन में वन, फिलोसॉफी में ट्वेल्व सीट, फिजिकल एजुकेशन में थर्टी टू और फिजिक्स में सिक्सटी सीट, पॉलिटिकल साइंस में फिफ्टी सीट्स हैं। उसके बाद यहाँ पर साइकोलॉजी जो है उसमें छः सीट हैं और संस्कृत में थर्टी वन, ओरिएंटल संस्कृत में यहाँ पर यहाँ पर तीन सीट हैं। सोशल वर्क में कुल नौ सीट हैं, सोशियोलॉजी में बयालीस सीट हैं जो कि कॉलेज में थर्टी फाइव हैं, सात कैंपस में। स्टेटिस्टिक्स की नौ सीट और उर्दू में केवल एक सीट, वो भी कैंपस में, बारह सीटें वेस्टर्न हिस्ट्री में एंड पचास सीटें जूलॉजी में, जिसमें कि फोर्टी वन कॉलेज में है। पब्लिक पॉलिसी एंड गवर्नेंस में एक सीट है केवल। एंड टोटल जो यहाँ पर सीटों की संख्या है तीन सौ अठावन कैंपस में सीटें हैं, पाँच सौ चौंसठ कॉलेजों में है। टोटल फुल टाइम की नौ सौ बाईस सीट हैं। और अगर हम पार्ट टाइम की बात करें तो टोटल ट्वेंटी एट सीट हैं। Full time and part time को अगर हम प्लस करके देखेंगे तो यहाँ पर कुल नौ सौ अड़तालीस सीटें अवेलेबल हैं। ठीक है, सीटों की संख्या ज़रूर बढ़ेगी, घटे घटती तो नहीं है लेकिन घटाई बढ़ाई जा सकती है। ठीक, अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें कि यहाँ पर कौन-कौन कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं, तो जिनका भी पीजी में 55% मार्क्स हो या पीजी के इक्विवेलेंट में भी इतना ही हो, ठीक है, तो वो सारे कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट को पाँच परसेंट की छूट मिलती है, जैसे कि S C, S T, P W D, इन सबको पाँच परसेंट की लगभग छूट मिलेगी। और यहाँ पर जो एडमिशन का प्रोसीजर है वो किस तरह से है, तो एडमिशन की प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पर एंट्रेंस टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा। ठीक है, entrance test and interview. Entrance test सभी को देना पड़ेगा, चाहे आपका नेट हो, चाहे आप जे आर एफ हो और चाहे आप कोई अदर फेलोशिप भी रखते हो। ठीक है, यहाँ पर आपको एंट्रेंस टेस्ट सभी को देना पड़ेगा, ओनली पीजी कैंडिडेट तो देंगे ही एंट्रेंस टेस्ट। ठीक है, एंट्रेंस टेस्ट से किसी को छूट नहीं मिलती है। यहाँ पर कुछ कैटेगरी को छूट मिलती है, जैसे कि यहाँ यूनिवर्सिटी के कुछ एम्प्लॉयज़ हैं जो टीचर फेलोशिप होल्डर हैं यूनिवर्सिटी के, वो कैंडिडेट्स या फिर इंटरनेशनल कैंडिडेट्स जो हैं उनको एंट्रेंस से छूट मिलती है। यहाँ पर जो पार्ट टाइम मोड होता है उसके लिए भी एंट्रेंस होता है, उसमें कुछ राइट अप करके होता है, और जो फुल टाइम वाले कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एंट्रेंस टेस्ट होता है। एंट्रेंस टेस्ट कैसे होता है, तो एंट्रेंस टेस्ट की अगर हम बात करें तो 35 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से आते हैं और 35 Research methodology से। कुल होता है यहाँ पर 70 क्वेश्चंस आते हैं, 70 क्वेश्चंस, और ये एमसीक्यू मोड में होते हैं, ठीक है, एमसीक्यू मोड में आते हैं। और इसके लिए एक एक नंबर मिलता है, यानी कि कुल जो नंबर होगा मार्क्स, अगर हम मार्क्स की बात करें तो वो भी यहाँ पर 70 मार्क्स होता है, ठीक है। अब इसमें निगेटिव मार्किंग की बात करें तो नो निगेटिव मार्किंग, ठीक है, एग्जाम में किसी प्रकार की निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। और एग्ज़ाम जो होता है वो लखनऊ में ही होता है। अगर आपको एग्ज़ाम देने आना है तो लखनऊ में ही एग्ज़ाम होगा, कैंपस में ही होता है, वहाँ जाके आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ठीक है। एग्ज़ाम में पास होने के लिए 50% मार्क्स कम से कम आने चाहिए, 50% से अप रहेंगे तो मेरिट में आने के चांस बनते हैं इंटरव्यू के लिए, ठीक है। आवेदन कैसे करेंगे तो सबसे पहले L U R N number आपको लेना पड़ेगा। जो L U R N number होता है उसके लिए सौ रुपये फीस लगती है। तो सबसे पहले L U R N number के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा, सौ रुपये फीस इसकी लगेगी। उसके बाद जब L U R N number आपको मिल जाएगा तो उसी नंबर से आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा, और एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की जो फीस है वो दो हज़ार रुपये है, ठीक है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो जो अनरिजर्व और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स हैं इनके लिए इक्कीस सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी लग जाएगी। L U R N number अलग है, दो हज़ार एप्लीकेशन फ़ी है। रिजर्व कैटेगरी के लिए फीस में छूट होती है। मोटी मोटी इन्फॉर्मेशन थी वो हमने आपको दे दिया। अब यहाँ से ऑर्डिनेंस भी आप देख सकते हो। यहाँ पर जो ऑर्डिनेंस है वो पुराना ऑर्डिनेंस है, वही लागू हुआ है इस बार भी। तो इस ऑर्डिनेंस में आपको एलिजिबिलिटी दिख जाएगी कि किस तरह से आपको यहाँ पर योग्यता क्या रहती है। तो वही मतलब मैंने जो आपको बताया कि आपका अगर दो साल का पीजी डिग्री है तो पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए। S C S T O B C, O B C में नॉन क्रीमी लेयर वालों को, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को पाँच परसेंट की छूट मिलेगी। पचहत्तर प्रतिशत जो फोर ईयर बैचलर डिग्री वाले हैं या एट सेमेस्टर बैचलर डिग्री वाले हैं वो अप्लाई करना चाहते हैं तो उनका पचहत्तर प्रतिशत मार्क्स होना चाहिए एलिजिबिलिटी, वहाँ भी पाँच परसेंट की छूट मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए प्रोसीजर फॉर एडमिशन में लिखा है ये seventy percent weightage entrance test का एंड तीस परसेंट इंटरव्यू का। Paper of entrance test shall consist fifty percent of research methodology, fifty percent subject. तो जैसे हमने बताया कि सेवेंटी टोटल क्वेश्चन होगा और सेवेंटी टोटल मार्क्स होगा एंट्रेंस के लिए। और अगर निगेटिव मार्किंग की बात करें तो नो निगेटिव मार्किंग होगी, और इन में पास करने के लिए आपको पचास परसेंट मार्क्स कम से कम लाना होगा। और सत्तर क्वेश्चन जो है, सत्तर क्वेश्चन में पैंतीस क्वेश्चन आपका Research methodology से, पैंतीस आपका रहेगा सब्जेक्ट से, ठीक है, पैंतीस रिसर्च और पैंतीस सब्जेक्ट, इस तरह से पेपर होंगे। और ये जो पेपर है एंट्रेंस टेस्ट उसका सेवेंटी परसेंट वेटेज रहेगा, यानी कि सत्तर नंबर सेवेंटी परसेंट वेटेज रहेगा और तीस नंबर का आपका इंटरव्यू होगा। तो टोटल मिला के जो फाइनल मेरिट बनेगी वो सौ मार्क्स पर बनेगी। तीस का इंटरव्यू एंड सेवेंटी का आपका एंट्रेंस टेस्ट, दो इसका सेवेंटी परसेंट वेटेज है। तो एंट्रेंस टेस्ट में आप जितना मार्क्स स्कोर करोगे, अगर अधिक से अधिक स्कोर कर लोगे तो आपको इस सौ में जो मेरिट बनेगी वो आप उसमें आपका हाई रहेगा। तो अच्छा ये होगा कि आप एंट्रेंस में अच्छा स्कोर करें।
अब बात आती है कि अगर आपका नेट है और जेआरएफ है, आप लोग भी एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो, तो आपको फिर नेट जेआरएफ का बेनिफिट क्या मिलेगा? तो इंटरव्यू में इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। ये आप देख सकते हो, पार्ट ए में कहा गया है कि जो जेआरएफ क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उन्हें मैक्सिमम सेवन मार्क्स मिल जाएंगे और जो नेट या यूपी स्लेट क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं उन्हें मैक्सिमम तीन मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, अब जैसे जेआरएफ में जेआरएफ वालों को टोटल सात मार्क्स ही मिलना है, एक ही मिलेगा आपको, ये नहीं कि आप सभी पाएंगे। यहाँ पर क्या कहा गया है कि मैक्सिमम टेन मार्क्स है, मैक्सिमम टेन मार्क्स है, इससे ज़्यादा नहीं दिया जा सकता है, जिसमें कि डिवाइड है ये। ठीक, पार्ट बी में क्या है कि आपका रिसर्च प्लान, यानी कि जो आप अपना इस एसओपी बनाओगे, इसमें जो आपका एंट्रेंस इंटरव्यू में प्रपोजल लगता है वो 500 वर्ड में लगता है। तो लखनऊ विश्वविद्यालय का अगर एसओपी आपको बनवाना है, यानी रिसर्च प्लान आपको बनाना है, तो ये आपको कितने में बनवाना पड़ेगा? 500 वर्ड में, यानी कि छः से सात पेज में आप इसको बनाएंगे, जिसमें कि इंट्रोडक्शन, उसके बाद आपका लिटरेचर रिव्यू और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव, हाइपोथेसिस एंड मेथोडोलॉजी, ये लगभग पाँच हो गया, एंड लास्ट में बिब्लियोग्राफी। ये ये कुछ हेडिंग्स हैं, इन्हीं को लेके छः से सात पेज में आपको प्रपोजल बनाना है। अगर नहीं बना पाते हैं तो हम लोग प्रपोजल पे काम करते हैं, बन जाएगा। टॉपिक जो भी आपको दिमाग में आ रहा हो कुछ भी आप बता दोगे, उसी तरह टॉपिक भी बना लेंगे। तो इस तरह से देख सकते हैं आप, ये रिसर्च प्लान, लिटरेचर रिव्यू का चार मार्क्स, चार मार्क्स है। प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन का मतलब है कि अब आपको पीपीटी बनाना है, इसी को आप पीपीटी में कन्वर्ट कर लेंगे, जो 500 वर्ड का रिसर्च प्रपोजल या एसओपी रहेगी, पीपीटी में कन्वर्ट करके प्रेजेंट करना है। तो प्रेजेंटेशन आप करोगे, उसका चार मार्क्स रहेगा। कम्युनिकेशन यानी कि आप उसमें जो कोई आपका जो वहाँ पर टॉकिंग लैंग्वेज रहेगा उस पर चार मार्क्स, क्वेश्चन आंसर पे चार मार्क्स, तो आठ मार्क्स जो है ये तो आपका वहाँ के वहाँ पर आप किस तरह परफॉर्म करते हो उस पर डिपेंड करता है। बाकी तो आप बना के ले जाओगे ना, तो ये चीज़ें आपके हाथ में है, आप कैसे कर पाते हो। टोटल मार्क्स मिला के आपको मिलेगा तीस में से, और ये जो सेवेंटी मार्क्स रहेगा वो एंट्रेंस का, वो तो अलग ऐड होगा। ठीक, तो मैंने सारी चीज़ें आपको समझा दी, उम्मीद है आप समझ गए होंगे। तो अब आपको आवेदन कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको ये दो लिंक जो है, पहला है P H D L U R N का। यदि आपके पास L U R N number है तो बात अलग है, नहीं है तो सबसे पहले click here for P H D L U R N पे क्लिक कीजिएगा, एंड जब L U R N number आपका मिल जाएगा तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले L U R N number पे आएंगे आप, यहाँ पर सारी डिटेल्स आपको भर देना है। भरने के बाद आप यहाँ पर सेव करेंगे। ठीक है, और अगर आप ये रजिस्ट्रेशन का है, अगर आपको लॉगिन करना है तो आप लॉगिन कर सकते हो डायरेक्ट। ठीक है, और इसके बाद आपको यहाँ पर कंफर्मेशन रिसिप्ट में पेमेंट सौ रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। और ये होने के बाद आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करोगे और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पे आप यहाँ आओगे तो ये आप देख सकते हैं फ़ीस कितनी है। दो हज़ार रुपये जनरल ओबीसी की फ़ीस है, एस सी एस टी की एक हज़ार रुपये फ़ीस है, और पी एच कैंडिडेट यानी फिजिकली जो डिसेबल्ड कैंडिडेट्स हैं उनका एक हज़ार रुपये फ़ीस है। तो यहाँ पर जनरल ओबीसी की दो हज़ार है और सौ रुपये एल यू आर एन का मिला के इक्कीस सौ होता है। ठीक, एप्लीकेशन फॉर्म में कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे? सबसे पहले तो L U R N number लगेगा, बाकी email I D, Aadhaar card, active mobile number वगैरह वगैरह। और यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और वोटर I D, driving licence, passport में कुछ भी चलेगा, एक आईडी प्रूफ डॉक्यूमेंट्स की। सर्टिफिकेट में ई डब्ल्यू एस, कास्ट, ये सब आप देख लीजिए। ई डब्ल्यू एस आपका 1 जनवरी 2024 के बाद का होना चाहिए, ठीक है, या 1 जनवरी 2024 या उसके बाद का। E W S certificates before जनवरी 1 2024 एक्सेप्ट नहीं होगा, ठीक। और अगर कास्ट सर्टिफिकेट की बात करें तो यहाँ पर कहा गया है कि नॉन क्रीमी लेयर और ओबीसी सर्टिफिकेट दोनों जुलाई 1 2021 के बाद का या उस दिन का होना चाहिए, उसके पहले का नहीं एक्सेप्ट होगा। इनकम सर्टिफिकेट जनवरी 1 2024 के ऑन या और आफ्टर चलेगा, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आप अगर सर्टिफिकेट आपका नहीं अभी है तो बनवा लीजिए, अभी आपके पास काफ़ी समय है। कोई दिक्कत होती है अगर आपका पेमेंट वगैरह में तो ये सपोर्ट सर्विस है, इस पर आप कांटेक्ट कीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगी ज़्यादा, इसलिए अभी यहीं पर स्टॉप करेंगे। कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।